So hello amigos, welcome back with another video. So today we will discuss from episode thirteen to fifteen. तो क्यों thirteen to fifteen, जैसे कि आप लोग का अंदाज़ा है ड्यू टू मुहर्रम, मुहर्रम में सैटरडे संडे को जो कि नौवीं दसवीं थी तो ड्रामा जो दो एपिसोड थे नहीं लगे, तो हुए इस हफ्ते खाली तीन ही एपिसोड, तो उन तीन एपिसोड की Summary लेकर मैं काफ़ी खिदमत में हाजिर हो चुका हूँ। तो without wasting your time let's get right into it. ये लोग नहीं समझ सकेंगे। जिसने मेरी पिछली वीडियो देखी है उसको आइडिया हुआ कि यार एपिसोड ट्वेल्व का इख्तिताम हुआ था कि Ertugrul साहब जिरगे से निकल चुके हैं। उसके पास दुआन दुआन और Turgut आए कि यार भाई क्या हुआ, तो उसने कहा कि यार ये लोग नहीं समझ सकेंगे, तो उसको उसके मनसब से हटा चुके हैं। अभी क्या हुआ, Ertugrul की मुलाकात हुई उसकी बीवी Haleema सुल्तान से मुलाकात हुई। Haleema सुल्तान ने उसे कहा कि यार आपके जो हाथ में कील लगी है ना उसका मुझे बहुत दुख था, और मैं और Ertugrul ने उसको पहले कहा कि यार मेरे ख़िलाफ़ Haleema खानम जो कि उसकी वालिदा है उसने भी हाथ खड़ा किया। उसने कहा यार उसके हाथ खड़ा करने की वजह मैं हूँ। उसने कहा कैसे आप हो? तो उसने कहा कि मैंने जो तुमने मुझे कहा था कि यार मेरे हाथ में कील घुसी हुई है, मैं तलवार भी नहीं उठा सकता, ये मैंने Haleema खानम को बता दिया था कि मुझसे बात रही नहीं ना, इंसान है पेट में बात नहीं रहती, उसके बात नहीं रही, उसने बता दिया Haleema खानम को। अब Ertugrul थोड़ा गुस्से में होकर उसने कहा तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, और उसको कहा कि, कि यार तुमने मेरा एतबार एतमाद तोड़ दिया है, और गुस्से में चला गया। और यहाँ पे Haleema सुल्तान रोती रोती रही। अब इस एपिसोड में कुछ यूँ हुआ ना कि ऐसा हुआ कि अब Ertugrul जब Turgut तो दुआन को पता चल गया कि यार Ertugrul साहब को मनसब से हटा दिया गया, तो वो भी गुस्से में थे। तो वो दिली ज़मीर और दुआन और अब्दुल रहमान एक जगह बैठ के मतलब थोड़ी गपशप लगा रहे थे, गपशप तो नहीं मतलब डिस्कशन कर रहे थे ना, क्योंकि जिरगे ने उनके मुतल्लिक भी फ़ैसला सुनाया था। तो पूछे थे कि यार हमारे बारे में, दिल ज़मीर से पूछते थे कि यार उन्होंने क्या फ़ैसला सुनाया। तो दिल ज़मीर कह रहा था कि यार दुआन दुआन और Turgut तुम्हारा तो ये फ़ैसला सुनाया गया है कि तुम Ertugrul Ertugrul की कमान में रहोगे, जो तुम लोगों ने गलती की उसका ज़िम्मेदार Ertugrul को आ, माना जाएगा कि Ertugrul ने Ertugrul के जांबाज़ों ने गलती की, तो तुम्हें अब काफ़ी सोच समझ के हर फैसला करना पड़ेगा। जबकि अब्दुलरहमान ने कहा मेरे बारे में क्या फ़ैसला सुनाया गया, उसने कहा तुम्हारे बारे में फ़ैसला कुछ यूँ था कि, और इतनी देर में तुतकिन के जाबाज आ जाते हैं और उससे कहते हैं कि यार Ertugrul क्या कहते हैं अब्दुलरहमान तुम अपने जो हथियार हैं वो हमारे हवाले कर दो। वो कहते हैं क्यों, गुस्से में उठ जाते हैं, दिली ज़मीर भी उठ जाता है, Turgut भी उठ जाता है, दुआन भी उठ जाता है, अब्दुलरहमान भी कहते हैं कहते हैं एक एक सिपाही के मतलब आ, आप हथियार मांगते हो ना तो वो उसके लिए एक बहुत बुरा माना जाता है। तो वो भी अभी उस दिल अमीर ने बताया नहीं था, दिल अमीर ने उसे बताया कि यार मैं तुम्हें बताने ही वाला था कि जिरगे ने तुम्हारा फ़ैसला ये सुनाया है कि तुम्हें जब तक जिरगे वालों को कंफर्म नहीं हो जाता कि तुम Noyan के साथी हो, तुम मतलब आ, सरदार गोंदो गोंदोक्तू के तुम वफ़ादार नहीं हो, तब तक तुम्हें, जब तक ये साबित नहीं हो जाता तब तक तुम्हें ज़िंदान में डाला जाएगा। तो जैसी ज़िंदान की बात आई ना, उन्होंने कहा कि तुम हथियार दे दो हम तुम, उन्होंने उनको उसके जाबाज ने कोई ऐसी बात की कि गोंदोक गोंदोक्तू नहीं सॉरी Turgut के दिमाग में वो सारा सिलसिला चला जो सीज़न वन में उसको सलीबियों ने पकड़ लिया था, एक डेढ़ महीना बेचारे को पकड़ रखा था, सही सख्तियाँ उस पर की थी। तो उसके दिमाग में वो थोड़ा उसको झटका इस तरह आया और एकदम से उसने गुस्से में आके हमला भाला बोल दिया। तीनों ने खूब मारा, ऐसी उनकी कुट लगाई, ऐसी कुट लगाई कि उनको उनकी नानी याद करा दी, ऐसी उनकी कुट लगाई। और फिर आखिर में दिल जमीन ने कहा रुक जाओ रुक जाओ, आपस में लड़ने का क्या फ़ायदा। दे अब्दुलरहमान जबकि बड़े गुस्से में था तो उसने अपने जो हथियार थे वो दुआन को पकड़ाया। दुआन कहता है अब्दुलरहमान भाई आप किधर जा रहे हो? कहता है जहाँ मुझे जाना चाहिए ज़िंदान में। और उससे कहता है कि यार दुआन मेरे जो हथियार हैं वो तुम्हारी अमानत हैं। अब बड़ा सख्त Turgut और दुआन ने कुट लगाई उनकी, जो उनके सिपाही आए थे अब्दुलरहमान को लेने के लिए। अब अब्दुलरहमान चला गया ज़िंदान में। अभी Ertugrul साहब के पास क्या दिखाया जा रहा है, Ertugrul के साहब के पास दिखाया जा रहा है कि Ertugrul ने Ertugrul खफा होकर गया कबीले से बाहर, ऐसी तन्हाई में गया और वो जो उसका घोड़ा है अब्दुल के लिए उससे गपशप लगा रहा है कि यार ये सीन है। तो वो जब जा रहा था तो रास्ते में उसको मिला कोचाबाश। कोचाबाश दरअसल उधर से क्यों आया था, वो वहाँ पे आया था अपने एक बंदे को बताने कि यार वो Noyan को जाके बता दे, आपको पता है कोचाबाश वो है कि गद्दार है। तो वो बताने आया था कि यार कि Ertugrul को उसके मनसब से हटा दिया गया है, अब उसके पास कोई जिम्मेदारी नहीं रही। जैसे ही वो बता रहा था तो साइड से Ertugrul आ रहा होता है। Ertugrul कोचाबाश से पूछता है क्यों कोचाबाश यहाँ पे क्यों? तो वो कहता है कि भाई मेरा मेरा घोड़ा जो था वो बिदक गया था। अब मुझे आइडिया नहीं है बिदक क्या होता है, लेकिन उसने जो डायलॉग बोला था मैंने एग्जैक्टली आपको बता दिया कि उसने क्या मेरा घोड़ा जो था बिदक गया था। तो वो कहता है कि यार घोड़े को देख कर तो अब अब Ertugrul भी तो कोई बला आम चीज़ नहीं है, बला का बच्चा है। उसने कहा कि यार मुझे तो देखने से नहीं लग रहा कि यार तुम्हारा घोड़ा जो है बिदक गया है। उसने कहा है अच्छा। तो जब ये बात हो गई तो Ertugrul से थोड़ी उसकी बातचीत हुई तो Ertugrul गुस्से में आ गया। Ertugrul ने उसको पकड़ा और उसको गिरा दिया और उसे ये डायलॉग बोला कि हाथ ख़राब हुआ है, मरा नहीं हूँ। तो उसने ये उसको बोला और Ertugrul साहब ने फिर उसको ऐसे ही बताया कि यार कोचाबाश आज के बाद कभी ऐसे घोड़े पे ना बैठना जो बेदक जाए। <laughs> तो ये बात करके Ertugrul साहब चले गए। फिर Ertugrul को बताया कि यार ड्रामे में वो बैठा हुआ है, तन्हाई में बैठा हुआ है कि यार घोड़े से बात कर रहे हैं कि यार मेरी माँ भी मेरे ख़िलाफ़ हो गई, आप और भाई भी मेरे ख़िलाफ़ है, सब सुलेमान शाह का जो कबीला है उसको दूसरों के आसरे पर रहना पड़ रहा है और कोई समझ नहीं रहा कि जो आने वाला है, अब मुसीबत आने वाली है Noyan की तरफ से, कोई नहीं जान सक रहा। तो ये बात हो रही है। वहाँ पे क्या हो रहा है कबीले में, ये हो रहा है कि इतनी देर में जब तूतकिन को पता चला कि यार Turgut और उन्होंने कुट लगाई है मेरे उसकी बंदों की, तो तूतकिन ने बुलाया उनको मेरे अपने पास ना। तूतकिन ने उनको बुलाया और उनको कहा गया तुम लोगों ने क्यों की, कहता है तुम लोगों ने Ertugrul भाई को अब मनसब से हटा दिया है तो अब हमारा भी कोई नहीं रहा, हम भी मनसब से अपने खुद हटते हैं। क्यों हटते हैं? क्योंकि बस Ertugrul भाई हट गए, हम नहीं हटते। तो वो कहते हैं, वो तूतकिन गुस्सा होता है कि यार तुम मेरी बात से इनकार कर। तूतकिन उठाता है कि सब सिपाहियों कहता है कि यार कुट लगाओ अब इनकी। तो जैसी तलवार वलवार निकलती है, कुलाड़ा वुलाड़ा Turgut निकालता है और गोंदोक्तू चीखें मारता है कि यार रुक जाओ रुक जाओ, अब आपस में हम लड़ेंगे। तो आपस में लड़ने की ये बात आई थी तो रुक जाते हैं। और तूतकिन उससे कहता है कि मेरी नज़र से आगे दफ़ा हो जाओ और यहाँ से चले जाओ ना।
तो बस इस एपिसोड में इतना ही होता है कुछ। अभी नेक्स्ट एपिसोड में ऐसा होता है कि अब ये दिखा रहे होते हैं कि तूतकिन स्टार्ट में थोड़ा बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि यार गोंदोक्तू गोंदोक्तू भाई ने मुझे रोक दिया था और Ertugrul के जाबाज़ों ने मेरे साथ बहुत नाइंसाफ़ी की है, मतलब नाइंसाफ़ी नहीं, मुझे मुझ मेरे हुक्म से आ, इनकार किया। तो माँ वही माँ उसके थोड़े उसको समझा रहे हो गुस्सा तुम्हारा बहुत हुआ, हालांकि वो गुस्सा से रोकना अच्छी बात है, लेकिन वो है बहुत शैतान उसकी माँ, तो वो उस गुस्से से उसको रोक रही होती है कि यार ज़्यादा गुस्सा ना करो, गुस्सा ही तुम्हें खा जाएगा, ये वे सीन होता है। अब अगले एपिसोड में होता है कि Ertugrul एक पूरे एपिसोड के बाद वापस आते हैं। इतनी देर में माँ वहाँ भी परेशान होती है कि Ertugrul कहाँ चला गया, वो सबको पता है गुस्से में है, आ जाएगा एक आध दिन में। तो Ertugrul साहब उधर जाते हैं, Ertugrul आता है तो तकरीबन दोपहर Ertugrul की पहली मुलाकात होती है उसके भाई के साथ। तो भाई उससे कहता है कि यार तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारे तालियाँ तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारे जो सिपाही थे उन्होंने बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस दिए और वो अपने मनसब से हट गए हैं। तो वो गुंदोक्तू को कहता है कि Ertugrul के यार आप लोग ये नहीं समझ सक रहे कि आने कौन सी मुसीबत आने वाली है, वो मैं ही नज़र देखे, मैं इतनी मुश्किल से फिर के आया हूँ वापस और आप लोग मेरी बात समझ रहे। फिर गुंदोक्तू उस पर चढ़ के आ जाता है कि यार कि यार तुम आ, तुम तुमने देखा नहीं है तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारी बीवी कितनी वो थी, एक थोड़ा हमें थोड़ा सा उसको सुकून चाहिए, बस सुकून यार। इतनी मुश्किल हालात में जब सर पर मौत मौत आपकी फिर रही है और आप कहते हो सुकून नहीं मिलता, सुकून यार वो बस उसको बेइज्जत बेइज्जत करता है। Ertugrul वहाँ से चला जाता है। फिर Ertugrul जाता है माँ के पास, माँ उसे कहती है कि यार तुम मेरे फैसले से खफा हो, कहता है नहीं मैं आपके फैसले से खफा नहीं हूँ, आप मेरी वालिदा हैं और बस सही है आपने जो फैसला किया, लेकिन आपके और भाई के फैसले बहुत ख़राब है क्योंकि Salman Shah के कबीले वो किसी के मतलब उसके पास कोई अपनी जगह नहीं है, वो दूसरों के आसरे पर रह रहा है, तो आप लोगों के फैसले बहुत गलत है। इसके बाद वो चला जाता है, इसके बाद वो जाता है, आ, रात हो जाती है तो वो चला जाता है Ertugrul लोगों के ये जहाँ पे Turgut बैठा होता है, दुआन बैठा होता है और डेली दमीर बैठा होता है। तो वो जब उधर जा रहा होता है तो उनसे पहले जो बातचीत हो रही होती है Turgut लोग, Turgut उससे कहता है कि यार डेली दमीर भाई बाबा अब क्या होगा, तो वो कहता है कि अब कुछ नहीं होगा, हमें सब्र करना चाहिए। तो Turgut गुस्सा होता है कि यार कितना सब्र करें और हम कितना सब्र करें। उसने कहा जो Ertugrul को सही लगेगा इंशाल्लाह वो सही फैसला ही करेगा। अब उधर से Ertugrul साहब बाहर होता है, लेकिन Ertugrul के पीछे एक वो भी होता है जो उसकी जासूसी कर रहा होता है। कौन कर रहा होता है? कोचाबाश। कोचाबाश जब देखता है कि Ertugrul उसके पास जा रहा है तो Ertugrul के पीछे वो लग जाता है। Ertugrul साहब अपने भाइयों के पास जाते हैं, बैठते हैं, उनको कहते हैं कि यार तुम लोग मनसब से हट गए। उसने कहा भाई आपके साथ गलत हुआ है, हम आपके साथ है, ये वो कटी के खाने वाने बैठ जाते हैं थोड़ी। तो वो कहता है कि यार अब ये सीन रह गया ना कि अब हमने एक काम करना है। Ertugrul ने पहले अब्दुलरहमान को जब वो ज़िंदान में डालने से पहले कहा होता है कि यार तुम्हें हम कुछ करके ना Noyan की फ़ौज में एज अ जासूस भेजेंगे, एज अ जासूस भेजेंगे कि तुम वहाँ पर जासूसी करो और हमें बताओ ना। वो Noyan साहब ने वैसे भी एक हमज़ा को तो पकड़ा हुआ है, उसके बारे में आपको बताता हूँ क्या हो रहा है वहाँ पे। लेकिन ऐसा होता है यहाँ पे अभी गपशप लगाते हैं कि यार अभी हमने काफ़ी वो करना है, काफ़ी मुश्किल दिन आने वाले हैं और भाई उन भाई और वालिदा को नहीं पता कि क्या होने वाला है। और वो कहता है कि आप बेगम मुझे, Turgut दुआन कहते हैं हम आपके साथ हैं ना।
और कहता है दिली ज़मीर को कहता है कि यार आप, दिली ज़मीर कहता है कि मेरे लायक कोई खिदमत हो तो बताएं। वो कहता है हाँ खिदमत ये है कि जो आपने आप अपनी जो वो अपनी ज़िम्मेदारियों से हटा हुआ है ना, वो जो लोहार था ना, लोहार दिली ज़मीर, तो वो कहता है कि यार मैं नहीं कर सकता, मतलब मेरी ज़िंदगी में क्या रहा, बेटी मर गई, कुछ है नहीं, तो मैं अकेला अपने लिए क्या लोहार करूँ। कहता है काम वाम नहीं करते, बस जंग लड़ेंगे। तो उसको कहता है कि नहीं आप काम पर दोबारा आएँ अपने, और आप मेरे लिए कोई ऐसी चीज़ बनाएँ जो इस हाथ के मुतल्लिक हो, इस हाथ को मतलब जो हाथ दुखा हुआ है। तो कहता है मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा पंजा बनाऊँगा जो तुम्हारे हाथ को जकड़ ले, उसके अंदर तलवार और बस कुछ चीज़ ना। तो ये हो जाता है। तो कोचा बाश सुन रहा होता है। अब वो चला जाता है बीवी के पास। बीवी के पास जब जाता है तो वहाँ पे गोपचे मैडम कुछ स्टूपिड हरकत करती है। गोपचे उसको कहती है कि यार आपका बड़ा वो, हालांकि गोपचे ने पिछले उसमें उसको भी बेइज्जत किया होता है आ, Haleema को कि यार तुमने उसके साथ Ertugrul के साथ बहुत गलत किया। गोपचे को यार एक अच्छी लड़की थी फर्स्ट सीज़न में, लेकिन सेकंड सीज़न में उसका जो कैरेक्टर है ना थोड़ा बहुत ही गोल मोल हो रहा है, बहुत फजूल सीन हो रहा है उसके साथ, मतलब वो बहुत नेगेटिव आ गई है। सलजान खातून जो उसकी पहली नेगेटिव बहन थी अब वो पॉजिटिव हुई है, तो दूसरी बहन नेगेटिव हो गई है। तो ये अजीब सीन हो रहा है। Ertugrul के पास जाती है कि यार तुम्हारा हार्ट वो है, मुझे बहुत अफसोस है, मैं दुआ हुआ करूँगी। तो Ertugrul जब जैसी जाने लगता है तो वो उसकी हाथ पकड़ लेती है। अब ये देखो यार ये क्या कर रही है <laughs> उसका हाथ पकड़ लेती है। तो वो उसे कहता है कि यार तुम, मैं तुम्हें बहन से नज़रों से देखता हूँ और ये, और तुम ऐसा कर रहे हो क्यों, इस रिश्ते को ख़राब करना। सही उसको बेइज्जत करता है, वो रो के चली जाती है ना। तो इतनी देर में Haleema खानम और Haleema Sultana भी आ जाती हैं। वो कहती है कि यार तुमने क्या किया, मतलब वो ठीक है, क्या नाम है, गोपचे ठीक है। तो Ertugrul को कहता है Haleema, तो Haleema कहती है, वो Ertugrul थोड़ी बात घुमाता है, वो कहता है हाँ गोपचे बस आखिर में कहता है ठीक है। उस वक्त Ertugrul अपनी हाथ की थोड़ी एक्सरसाइज कर रहा होता है कि उसको तबीब ने कहा होता है ना कि जितना तुम कोशिश करोगे ना तुम्हारा ये हाथ काम करने लग जाएगा। उसकी देखो ये इसके बीच में लगी है ना आ, कील, तो वो भी उसका हाथ हिलता ही नहीं है बिल्कुल। तो वो इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेगा, ठीक हो जाएगा आगे जाके। तो इस तरह हो जाता है। फिर अभी होता है सीन के कोचाबाश अभी ये Ertugrul जाता है अब्दुलरहमान के पास ना, कोचाबाश उसके पीछे लगा हुआ है लगा हुआ है। Ertugrul जाता है उसके पास और अब्दुलरहमान उधर अंदर उसके सिपाही खड़ा हो तो सिपाही को कहता है बाहर जाओ ना। तो सिपाही कहते हैं नहीं हम तुर्तकिन के उसके बगैर नहीं जाते। जाते कहता है कि तुर्तकिन में कोई मसला उससे कहो मेरे पास आके बात करे। स्वैग देखो बंदे का यार, सरदार के साथ पेचा डाल रहे हैं। <laughs> तो अब आगे जा आगे जाते हैं तो Ertugrul साहब उसे कहता है कि यार जब तुम यहाँ पे ज़ंदान में हो ना तो बहुत अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि अगर तुम फिर Noyan की फ़ौज में जाओगे ना, Noyan के ऊपर तुम्हारा एतबार बढ़ेगा। अब इस डायलॉग का मुझे कुछ समझ मतलब नहीं आई, लेकिन उसने ऐसा डायलॉग बोला। अब ये बाहर निकलता तो Ertugrul को आइडिया है कि मेरा कोई जासूसी कर रहा है। Ertugrul साहब गोल घूम के आके पीछे कोचा बाश को इधर पकड़ लिया अपने आ, फांसी के फंदे में। याद है डायलॉग शोले का, ये गब्बर हाथ नहीं फांसी का फंदा है, उस तरह पकड़ लिया, उस तरह पकड़ लिया और पकड़ लिया। उससे कहा कि जिसको जिसने तुम्हें जासूसी के लिए भेजा है ना उसको कहो कि अगर दोबारा भेजा तो अभी तो मैं छोड़ रहा हूँ, नेक्स्ट टाइम तुम्हारी लाश आएगी भाई। तो वो इस तरह कह देता है। तो अब Ertugrul साहब यहाँ पे इस एपिसोड अभी थोड़ा नो, नो अभी थोड़ा Noyan की तरफ चलता है। Noyan वहाँ पे हमज़ा को ना थोड़ा अपने चुंगल में डाल रहा है, उसे कह रहा है कि यार जब रेवड़ का मालिक, क्योंकि आपको पता है काई कबीला जो है ना वो चरवाहे हैं, जो कि जंगजूत कबीला तो है लेकिन उनका जो बेसिक वो है चरवाहे, उनको सब कहते हैं ना चरवाहा। तो चरवाहे जैसा होते हैं। अभी कहता है कि यार अगर किसी रेवड़ का चरवाहा ही मर जाए तो रेवड़ का किसी के इख्तियार में नहीं रहता ना। हमज़ा उससे कहता है Noyan को, तो Noyan उसे कहता है कि यार तुमसे मैं वादा कर चुका हूँ वो रेवड़ तुम्हारा ही होगा। उसको मतलब एक वो दे रहा है ना, उसको क्या लालच दे रहा है, लालच, तो लालच दे रहा है। फिर उसको थोड़ी वो तो इंसान के जज्बात से खेलने के लिए उसको लड़कियाँ दे लड़कियाँ उसके साथ बैठी हुई हैं, ये सीन हो रहा है। तो अब मैं आपको बता दूँ, अल्लाह पहले यहाँ पर सब दुआ करें कि अल्लाह इंसान को आ, हर बुरे काम से रोके। तो हमज़ा से हमज़ा के लिए भी ये सब दुआ करते हैं कि अल्लाह उसको बुरे सोबतों में डलने से रोके। अच्छा, तो अब चलते हैं। अब एक और काम क्या हुआ उसी एपिसोड में ना हुआ कि अर्तुर ये Noyan से ना कुछ लोग मिलने आए। वो कौन लोग थे? वो अलाउद्दीन के अलाउद्दीन के लश्कर में से थे ना, उनके कोई वज़ीर शज़ीर होंगे, आ, कोई ये थे, तो वो आए हैं, वो एक किस्म में गद्दारी के लिए आए हैं ना। तो Noyan ने उनको खाने में बुलाया। अब वो ना Noyan हमज़ा को दिखाना चाहता है, तो उसने कहा चलो उन सबको खाने में बिठा दो ना, खाने में बिठा दिया। अब खाने में बिठा दो, वो तांगो जो था ना, वो चुटिया वाली बाजी याद होगा आप लोग को, तो वो उसको हमज़ा को साथ लेकर गया। हमज़ा कहते हैं कि ये लोग कौन है? कहते हैं ये अलाउद्दीन के उससे लश्कर से आए हैं, ये Noyan से मिलना चाहते हैं। अब Noyan साहब आए, Noyan साहब बैठे उनके साथ, खाना वाना शुरू किया। उन्होंने कहा यार बिस्मिल्लाह करो, खाना खाओ, बिस्मिल्लाह तो ना करो, काफिर है, बिस्मिल्लाह कहाँ करो। उसने कहा खाना खाओ ना। तो खाना खाने लगे तो वो कोई खा रहे हैं खा रहे हैं खा रहे हैं, तो वो Noyan उनको देख रहे, Noyan कहता है कि यार तुम लोग को अलाउद्दीन की जो महल है वहाँ खाना नहीं मिलता? वो दूसरा एक बंदा कहता है यार गोश्त बहुत लजीज है, हमारे हाथ ही नहीं रुक रहे। अब Noyan से जब खाना वाना खा लिया तो Noyan से बात हुई ना उनकी। Noyan वो कहता है कि यार हम तुम्हारे साथ मिलना चाहते हैं और बस हमें पता है कि यार तुम ज़्यादा स्ट्रांग हो, हम तुम्हारे साथ मिलना चाहते हैं। तो Noyan कहता है ठीक है। Noyan का एक वो गुच्छा उसका लाता है, क्या कहते हैं उसे, अशरफियों का, अशरफियों का मतलब सिक्कों का वो लाता है, उनको देता है, तो सब खुश हो जाते हैं। तो कहता है कि यार इस तरह के ना छोटे छोटे पैकेट आप सबको मिलेंगे, चार पांच लोग होते हैं, जो उसको देता है जो कहता है गोश्त बहुत लजीज है ना, तो उसको देता है। अब <clears throat> ऐसा क्या होता है कि Noyan उसको कहता है वो क्या वो जो वो बनाता है डम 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 हुआ, वो जो वो ड्रम व्रम बजाता है पागलों की तरह नाचता है ना। जब भी Noyan उससे कहना है कि यार बजाओ तो ख़तरा होता है, ख़तरा, और उनको तो नहीं पता था। उसने बजाना शुरू किया, नाचना शुरू किया, और इतनी देर में Noyan ने इशारा किया और सबको, Noyan ऐसे आंखें बंद करके बैठा हुआ था, जैसी आंखें खोली और बिस्मिल्लाह किया और सबको काटे सर उनके और सबको शहीद कर दिया। गद्दार से शहीद तो नहीं, मुर्दार हो गए सब। तो ये हुआ। तो Noyan आखिर में सबको ना उसको पकड़ के ना, जिसने कहा गोश्त मज़े का, उसने कहा ठूस खा खा जितना खा सकता है खा, और आखिर में उसको भी मार दिया।
और Noyan को उसको डायलॉग मारता है कि यार हम उसको अपने साथ नहीं रखते जो खुद हमारे पास आना चाहे, क्योंकि अगर वो अलाउद्दीन के साथ गद्दारी कर सकता है तो मेरे साथ भी कर सकते हैं। हम उसको रखते हैं जो हम लाना चाहते हैं, जिसको हम खुद चाहते हैं ना हम उसको लाते हैं, ये नहीं ना जो खुद हमारे पास आने के लिए तैयार हो उसको नहीं लाते हम। ये वो बताता है। और फिर तो हमज़ा को कहता है कि यार हमज़ा ये देख लो, हमारे साथ मुकम्मल तावन करो, कीमत तुम्हें पता है, इस तरह का डायलॉग मारता है। तो एक किस्म का हमज़ा को बता दिया। अब हमज़ा को ना नेक्स्ट एपिसोड में ऐसा हुआ कि हमज़ा को जाने की इजाज़त दे रहा है, जाने की इजाज़त दे रहा है। तांगुत उससे कहता है कि यार तांगुत की तुम इतने आसानी से जाने क्यों दे रहे हो? कहता है कि यार ये छोटी मछली है, बड़े मछली को पकड़ने के लिए ना हमेशा जाल डालना पड़ता है, ये जाल डाल रहा हूँ। उसको थोड़ा लालच वालच दे के अब उसको जो है जाओ कबीले जाओ अपने और सारी सूरत हाल बताओ। अब ये नहीं पता सूरत हाल बताओ का है कि जो भी का है, लेकिन बस वो जा रहा है वापस। अब जाते कबीले क्या हुआ, कबीले में इस तरह हुआ ना कि तिजारत के लिए ना आ, ये गोंदोक्तू बैठा हुआ था, तूतकिन बैठा हुआ था और सरदार बैठा हुआ था ना बड़ा जो तूतकिन का बाप है, तो वो बैठा हुआ था। उसको खाने के लिए तो गोंदोक्तू खाने के लिए बुलाया था और सबको गोंदोक्तू को पूछता है कि यार अब Ertugrul आगे क्या करेगा? तो कहता है यार Ertugrul के बारे में सोचने से अच्छा ना अभी और भी मसाइल है जिन पे हम बात कर सकते हैं कि खाना ख़त्म होने वाला है, अनाज नहीं है। तो कहता है हाँ ये बात भी, अनाज नहीं है। तो उसको जिम्मेदारी दे देता है कि यार तुम अनाज का कुछ बंदोबस्त करो ना गोंदोक्तू। गोंदोक्तू कहता है ठीक है। अब क्या हुआ कि गोंदोक्तू साहब अगले दिन गए, किसी ताजिर आया, पूरा बहुत मशहूर ताजिर था उस ज़माने का जो Salman Shah को भी जानता था, तो वो गया गोंदोक्तू उसके पास। अब इस आखिरी एपिसोड फिफ्टीन था ना, उसका शुरुआत ऐसे हुई कि कोचा बाश ने कुछ कोचा बाश गया तूतकिन को बताने के लिए ना कि Ertugrul मंसूबे बना रहा है, मैंने उसको देखा, उसने मुझे पकड़ लिया। तो जैसे ही वो उसके खेमे में गया ना आ, उसके आ, सरदार के, तो तूतकिन वहाँ नहीं था। कहता है वो बीवी मिली, उस बीवी ने कहा कि सरदार भी सोया हुआ, तूतकिन भी नहीं है। कहता है तुम मुझे बता दो। उसने बताया कि यार Ertugrul मंसूबे बना रहा। तो उसने देखो उसकी माइंड सेट देखो, उसने कोचा बाश को कहा कि तुमने गोंदोक्तू के दिल में अपना वो डाल दिया उसको बचा के, आ, जो बचाया था उसको, ठीक है। उसने कहा हाँ। तो कहता है ये बात जाके तुम गोंदोक्तू करो। उसने कहा यार मुझसे भी शातिर है, ये तो Noyan की फ़ौज में होनी चाहिए, इतनी इतनी शैतान दिमाग। वो कहता है ठीक है यार बहन मैं जाता हूँ उसके पास। तो अब सुबह जब Ertugrul गया उसके पास, Ertugrul कहता हूँ गोंदोक्तू ताजिर से मिलने गया, तो ताजिर से डीलिंग वीलिंग हुई, उसने पैसे अब उसके मवेशी ख़रीद ली। उसने कहा यार कई कबीले के बड़े ज़बरदस्त सामान होते हैं और हम उसने अच्छी रकम दे के ना ख़रीद लिया सब कुछ। तो अब कैसा क्या हुआ कि अब वापसी भाई अब जा रहे हैं, तो गोंदोक्तू को कोचा बाश ने बताया कि यार Ertugrul जो है ये मंसूबे शंसूबे बना रहा है और ये उसने कहता है ठीक है हम बाद में बात करेंगे इस बारे में ना। अब जैसे ही Ertugrul ये गोंदोक्तू कबीले वापस पहुंचे तो कबीले को उसने कहा, Ertugrul कहा कि तुम और क्या मुसीबत निकालना चाहते हो? कहता है Ertugrul कहता है कि यार मैं आपसे अकेले में बात करता हूँ ना, अकेले बात करना चाहता हूँ। अब Ertugrul साहब ने है जब आपस में बातचीत चल रही है, कह रहा है कि यार आप लोग मेरे वो ख़तरा नहीं देख सकते जो मैं देख सक रहा हूँ। वो कहता है यार ख़तरा तुम हो हमारे लिए। गोंदोक्तू कहते हैं यार, वो कहता है खुदा को मानो। कहता है अच्छा क्या कर सकते हैं? वो कहता है कि आप एक काम करो, गुस्से में आके ना, कहता है कि आप माँ को हटाएं, माँ अम्मी की उम्र, वालिदा की उम्र ज़्यादा हो गई है, आप उसको हटाएं, सरदार आप बने और हम हमला करते हैं ना। तो गुस्से में आ जाता है, एक थप्पड़ मारता है उसको।
Ertugrul को। Ertugrul कहता है मैं समझ गया हूँ। Ertugrul कहता है आप बुज़दिल हैं। वो फिर एक और थप्पड़ मारता है, वो कहता है बुज़दिल तो तुम हो कि तुम मुझे वालदा की जगह हटाना चाह रहे हो कि गद्दारी पे मुझे वो कर रहे हो। तो दो तीन थप्पड़ मारता हो, कहता है तुम मारो जितना मुझे मारते हो गुंदो। तो Ertugrul कहता है कि अगर मुझे मारने से तुम्हें याद आ जाए कि यार तुम क्या कौन हो, तुम किसके बेटे हो, तो मारो मुझे। तो वो मारता है मारता है, जब आखिर में कहते हैं हाँ मुझे समझ आ गई है, तुम आ, कहता है क्या समझ है, कहता है तुम बुज़दिल। हालांकि डायलॉग वाली बाद में बोलता है कि बुज़दिल तुम हो कि तुम मुझे माँ की जगह माँ के साथ गद्दारी पे वो कर रहे हो, ये डायलॉग तब बोलता है। फिर जब ये बात कर देता है ना तो Ertugrul पर एक मुक्का मारता है, दो मुक्के मारता है उसको, और उसे कहता है अब याद आया आपको कि यार आप कौन है क्या। वो कहता है कि यार मेरी बात से तुम जहन्नुम में जाओ, जहन्नुम, हेल, दोज़ख। तो फिर इतनी देर में ना वहाँ पे सब देख रहे होते हैं, वहाँ पे भी सब देख रहे होते हैं। अब कोचा बाश कोचा बाश सॉरी कहता हूँ, उधर से हमज़ा भी आया था, हमज़ा भी छुप के वो देख रहा होता है, जासूसी कर रहा होता है। हमज़ा कहता है ये दोनों तो कबीले को मिलकर तबाह कर देंगे, मुझे कुछ करना पड़ेगा दोनों भाई। अब वहाँ पे एक बंदा जाता है हेमा खानम को, हेमा खानम वो जो सामान होता है ना, ये औरतों ने कालीन वालीन वालीन बनाया होता है, वो देख रही होती है और ये सब। और वहाँ पर तूतक के आयतुल खातून और वो बैठे होते हैं, दोनों उसके पास जाते हैं और वो उसके पास जाते हैं कि यार वो दोनों आपस में लड़ रहे हैं। तो वहाँ पे तो वो लोग चलो गुस्से में जल्दी भागते हैं कि यार लड़ाई रोकें। और वहाँ पे होता है कि डायलॉग कुछ होता है कि यार बाप को बेटा कहता है कि यार ये आपका भांजा है, समझदार कहता है अचानक पता नहीं क्या हो गया। फिर वो आग लगाने लग जाती है कि यार हसद सरदार आपको कुछ करना पड़ेगा ये और वो और वो। तो तूतक के आखिर में कहता है कि बाबा अगर आपने कुछ ना किया ना तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तो ये कह के तो तूतक निकल जाता है खेमे से। और उधर भी गोंदोक्तू जब आता है उसके पास, माँ के पास, माँ को कहता है कि अपने बेटे को समझा दें वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। फिर माँ भी इज्जत करती है कि यार तुम लोगों ने ये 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 बाबा ने सिखाया था कि यार तुम दोनों भाई आपस में लड़ रहे हो, अगर दोबारा ऐसा हुआ तो तुम लोग मेरी मरा हुआ मुँह देखोगे। तो ये गोंदोक्तू को ये बोलती है। वहाँ पर क्या होता है कि यार Turgut और वो आ रहे होते हैं, क्या कहते हैं Turgut और Turgut और दुआन आ रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि भाई अगर कबीले में नहीं तो केकली के पास गए होंगे। केकली के पास वो ज़रूर दरअसल गया होता है। केकली से कह रहा होता है कि यार अब्दुलरहमान को आपने किस तरह, आप कहता है, केकली कहता है मुझसे क्या चाहिए तुम्हें, वो कहता है कि, कि तुमने किस तरह अब्दुलरहमान को Noyan की फ़ौज में डालना है। बस ये वहाँ पे बात होती है। यहाँ पे जब गुजर रहे होते हैं तो तूतक उससे कहता है कि बता देना अपने एक एक हाथ वाले सरदार को, एक हाथ वाले, पता नहीं है वो एक हाथ वाला तुम सब पे भारी है, एक हाथ वाले सरदार को बता दो कि अगर दोबारा मेरे कबीले में फसाद पहुँच जाए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तो यहाँ पे ख़त्म हुए थे एपिसोड फिफ्टीन का एंड। अब सिक्सटीन सेवनटीन तो मैंने भी नहीं देखा हुआ, तो उसमें जो होता है उसके साथ आपको शेयर करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसको लाइक ज़रूर कर देना, इसके ऊपर कमेंट करके अपने आपको ये सीरीज़ कैसे लग रही है, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन तो फिर लाजमी हो जाता है। शेयर भी कर दें उन दोस्तों के साथ जो कि इंटरेस्टेड हैं ErtugrulGhazi में। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।